हेलो दोस्तों, नेचुरल होम ब्यूटी में आप लोगों का welcome है। तो आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ Unwanted हेयर को रिमूव करने का एक बहुत ही सरल तरीका और होममेड तरीका जो आप घर पर इसे बनाकर यूज कर सकते हो। और आप इसे जो है यूज करने के बाद आपको कोई इससे साइड इफेक्ट भी नहीं होगा और आपको ये आप, आपके घर पे आसानी से ये सारी सामग्री मिल भी सकती हैं। तो आप इसे यूज करेंगे तो गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपके Unwanted हेयर एक महीने में बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे। लेकिन एक बात है कि आप इसे डेली यूज करना है आपको, और एक महीने में आपके जो Unwanted हेयर हैं वो धीरे धीरे सॉफ्ट होकर बिल्कुल हमेशा के लिए चले जाएंगे। तो इस होममेड रेमेडी को बनाने के लिए मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर यूज किया है सभी जो है सभी का बहुत ही इफेक्ट है आपकी स्किन स्किन पर और उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो इस होममेड रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले एक खाली कंटेनर और साफ बाउल चाहिए होगा। तो जो है दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैं यहाँ पर आप लोग को दो प्रकार की home remedy बताऊंगी। Unwanted हेयर को रिमूव करने के लिए आपको जो आसान लगता है आप उस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक लिया है खाली कंटेनर, तो आप कोई भी आपको जैसा आपको चाहिए कंटेनर आप ले सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। तो यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है कि बेकिंग सोडा ही यूज करना है, बेकिंग पाउडर का यूज नहीं करना है। तो हमने एक चम्मच ले लिया है बेकिंग सोडा और इसमें हम डालेंगे गर्म पानी और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। मिक्स करने के बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम अपने स्किन को साफ कर लेंगे। जिस एरिया में आपको लगाना है, हाथ पैर जहां भी आपको यूज करना है, आप जो है इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद इसे यूज करेंगे अपने हाथ को या आप जिस भी पार्ट में आप लगाना चाहते हैं वहां पर अच्छे से पहले क्लीन कर लेंगे और उसके बाद लगाएंगे इस तरह। और इस तरह लगा के आपको ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है और सुबह जो है ठंडे फ्रेश पानी से इसे वॉश कर लेना है। और इस तरह अगर कंटिन्यू आप एक महीना करते रहोगे तो इससे आपके जो ये Unwanted हेयर हैं ये धीरे धीरे स्मूथ होके हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। तो ये ये टिप्स बहुत ही आसान है, हर कोई कर सकता है, हर घर में ये सारी जो मैंने यहाँ पर यूज किया है बिल्कुल ही कम इंग्रेडिएंट्स का यूज किया है। ओनली जो है यहाँ पर हमने गर्म पानी और बेकिंग सोडा का यूज किया है। तो हर कोई इसे यूज कर सकता है, बहुत ही आसान टिप्स है, इसे हर कोई फॉलो कर सकता है। और दूसरे टिप्स, दूसरे नंबर पर मैं एक टिप्स और आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो उसके लिए भी हमें खाली चाहिए होगा एक कंटेनर और उसमें हम डालेंगे हनी डालेंगे। तो हनी जो होता है नेचुरल मॉइस्चराइजर का काम करता है और आपकी स्किन में अच्छे से चिपक कर जो है आपकी जो Unwanted हेयर है आपके हेयर को स्मूथ करेगा। तो इस तरह हम इसमें डाल लिया है, मैंने डाल ली यहाँ पर हनी और इसमें डालेंगे थोड़ा सा गर्म पानी, लगभग एक चम्मच, जितना आपको बनाना है उतना। तो यहाँ हमने गर्म पानी और हनी का इस्तेमाल किया है। और थर्ड इंग्रेडिएंट्स हम यूज करेंगे यहाँ पर बेसन। बेसन जो है हम एक चम्मच लगभग लेंगे ताकि इसका अच्छा सा एक पेस्ट बन जाए। और बस यही थ्री इंग्रेडिएंट्स से बनकर ये पैक बन के तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा ये फेस पैक है, आपकी स्किन को जो है ये फेयर भी करेगा और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप बेहिचक इसका यूज कर सकते हो और इसका एक स्मूथ अच्छा सा एक बेटर बनाएंगे और इसे अपने स्किन पर लगा लेंगे और इसे सूखने तक के लिए छोड़ देंगे। हाँ, इस रेमेडी को आपको डेली यूज करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे एक दिन के गैप को गैप करके भी आप यूज कर सकते हो। और इस रेमेडी को आप यूज करोगे तो एक ही दिन में फ़र्क देखोगे। ये रेमेडी बनाने के लिए आपको जो है कम से कम पाँच या दस मिनट इसे रखना पड़ेगा आपकी स्किन पर। जब स्किन पर सूख जाएगा तो आप इसे जो है उल्टी दिशा में इसे रफ करते हुए निकाल दीजिए। इसके साथ साथ आपके रोएं भी निकल जाएंगे। आपके फेस पर अगर Unwanted हेयर हैं या आपके अपर लिप्स पर है, फोरहेड पर है, तो भी इस पैक को आप लगा सकते हो, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो इस तरह मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। ये आप लगा के आप सूखने तक के लिए इसे छोड़ देंगे। जब सूख जाएगा तो आप उल्टी दिशा में इसे रफ करते हुए निकाल देंगे और आप एक एक दिन का गैप करके इसे यूज कर सकते हो। आप दस पंद्रह दिन में आपके बाल जो है, जो अनचाहे बाल हैं, बिल्कुल हमेशा के लिए जो है निकल जाएंगे। सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपके बाल फिर वापस से अगर निकलेंगे भी तो बहुत ही कम निकलेंगे। समझिए कि फिफ्टी परसेंट आपके जो है Unwanted हेयर हैं वो कम ही निकलेंगे। तो मैं आप लोग को इसे रफ करके दिखाऊंगी। ये सूखने तक के लिए इसे छोड़ देते हैं, पाँच से दस मिनट तो लगेगा ही। तो फिर पाँच से दस मिनट बाद आपका ये जो पैक है ये सूख जाएगा। तो इसे उल्टी दिशा में इस तरह करके इस तरह हम इसे साफ कर लेंगे और इसे साफ करने के बाद हम मॉइस्चराइजर क्रीम लगा लेंगे। कोई भी मॉइस्चराइजर क्रीम जो आपकी स्किन को सूट करता है उस तरह की मॉइस्चराइजर क्रीम लगा लेंगे इसे साफ करने के बाद। हाँ, एक बात का ध्यान रखना है कि आपको जो है इसे उल्टी दिशा में इसे रफ करते हुए साफ करना है। एक ही बार के साफ करने के बाद आपके जो रोए हैं ये स्मूथ होकर निकलने लगेंगे। और इसे आप कम से कम चार पांच बार यूज करोगे तो आपके ये अनचाहे बाल जो है हमेशा के लिए रिमूव हो जाएंगे।
फिर उसके बाद उसे रब करने के बाद हम कोई मॉइस्चराइजर क्रीम लगा लेंगे। इस तरह अगर हम तीन चार बार इसे जो है एक एक दिन के गैप के बाद करते हैं तो आपके जो ये Unwanted Hair है धीरे धीरे स्मूथ होकर हमेशा के लिए निकल जाएंगे। और इस दो रेमेडी में से आपको जो भी बेस्ट लगती है आप उस home remedy को यूज कर सकते हो। हाँ, एक बात है, इस रेमेडी को यूज करने के लिए आपको एक मंथ का टाइम देना पड़ेगा और इसके लिए आपको पंद्रह दिन में ही आपको रिजल्ट अच्छा सा मिल जाएगा। तो आपको जो बेस्ट लगता है आप उसे यूज कर सकते हो। तो आशा करती हूँ आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो मेक श्योर लाइक करना मत भूलिएगा और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।